जय माता की, जय माँ दुर्गा, जय माँ काली, ओम नमः शिवाय, जय श्री हरि, जय नागे बाबा जी, जय भैरव बाबा जी। कैसे हो आप सभी? मैं श्रवण राजपूत, Maa Durga reiki and Lama Fera healing centre Chandigarh में आप सभी का स्वागत करता हूं। आज का जो टॉपिक है, मैंने पिछली बार आपको बताया था, पांच तत्व होते हैं जल तत्व, पहला वायु तत्व, जल तत्व, पृथ्वी तत्व, आकाश तत्व, कितने हो गए? अग्नि तत्व। पांच तत्व होते हैं शरीर जो बना हुआ होता है। मैंने आपको बताया था, मैंने वैसे तो लिख के निकाल लिया है, मैं उसको थोड़ा फोल्ड करके आपको मंत्र सीधा वीडियो में दिखा दूंगा। जल तत्वों में आते, जो वायु तत्वों में आए थे, कौन जल तत्वों में जो आ रहे हैं, पिछली बार मैंने शायद गलत कर दिया, वायु तत्वों में आते थे वो। जल तत्वों में जो ग्रह आते हैं, एक तो चंद्र ग्रह आता है, एक शुक्र आता है, और दो ही ग्रह आते हैं। चंद्र ग्रह जो होता है, चंद्र ग्रह, उसका मंत्र होता है ओम श्री पुत्राय विद्महे अमृत तत्वाय धीमहि तन्नः Chandra Parchodayat. ओम अक्षयपुत्राय धीमहि विद्महे अमृतत्वाय धीमहि तन्नः Chandra Parchodayat. ओम श्री पुत्राय, क्षीर होता है अक्षय, अक्षर पुत्राय विद्महे अमृतत्व अमृतत्वाय अमृतत्वाय धीमहि तन्नः Chandra Parchodayat. जब ये जल तत्व यानी कि ठंडा होता है, उसमें खांसी, कफ, ट्यूमर, दमा, शराब की लत, आंखों की बीमारी, चक्कर आना, लकवा और और भी कई चीजें, जुकाम, सर में भारीपन, छाती में भारीपन, ये कई बीमारियां होती हैं। तो अगर आप इस मंत्र का चैंट करोगे तो आपको इन चीजों में फायदा मिलेगा। दूसरा जो ग्रह है जल तत्व का होता है शुक्र ग्रह, जो गुरु होता है, गुरु जिसको बोलते हैं। शुक्र कौन था? राक्षसों का गुरु। एक तो शुक्र शंकराचार्य था सच्ची हो तो, शुक्र भी गुरु ही होता है।
तो शुक्र ग्रह है, एक शुक्र ग्रह जिसका अच्छा होता है तो क्या मिलता है, कभी कभी मिस्टेक हो जाती है भाई, उसको देख के वो करना, मैं साथ ही साथ चेंज कर देता हूँ। शुक्र ग्रह जिसका अच्छा होता है और सही तरीके से आप उसको कैरी करते हो तो प्रोस्पेरिटी बहुत मिलती है, लक्ष्मी, मनी, मनी बहुत आती है। इसका अगर ये नेगेटिव होता है शुक्र ग्रह, कमर में रोग होंगे, वात रोग, वात रोग मतलब वायु, गैस्ट्रिक बनना वगैरह वगैरह जो भी होता है। जो प्राइवेट अंग होते हैं उनमें सूजन आएगी, पानी भरेगा, पीड़ा होगी, मूत्र रोग होंगे और बेबी कंसीविंग में प्रॉब्लम आएगी। अगर आप शुक्र ग्रह की गायत्री मंत्र पढ़ोगे तो उन चीजों में जो ये चीज मैं बता रहा हूं वो कमजोरी आपकी दूर होना शुरू हो जाएगी या आएंगी नहीं। ओम ओम इसलिए लगाया जाता है सबसे पहले कि ओम सबसे बड़ा है ओमकार। ओम भृगुसुताय विद्महे दिव्य देहाय धीमहि। ओम भृगुसुताय विद्महे दिव्य देवाय धीमहि तन्नः शुक्र शुक्र है प्रचोदयात। ओम भृगुसुताय विद्महे दिव्य देहा देहाय धीमहि तन्नः शुक्र प्रचोदयात। मैं एक फोल्ड करके दिखा देता हूं आपको, शायद आपके मंत्र समझ में आ जाएगा। पता नहीं दिखेगा नहीं दिखेगा, उल्टा दिख रहा होगा भाई, ये रहने दे, मैं टाइप करके अभी दिमाग में नहीं आया, अब उसे दिखाएंगे तो उल्टा दिखेगा। मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा आपकी, लिख के राइट करके अंग्रेजी में थोड़ा, जैसे पहले वाले में डाला था। जो पहले वाला जो मैंने वीडियो बनाई थी वो जल्दबाजी में थोड़ा वो था, वायु तत्व के लिए बनाई थी, ये जल तत्व के लिए है। उसमें शनि का मंत्र मैंने नहीं दिया था, शनि का गायत्री मंत्र भी वायु तत्व में आता है, शनि महाराज का। और जो जल तत्व में आते हैं मैं उसमें डिस्क उसमें चेंज कर दूंगा, उसमें जो मैंने वो दिया है टाइटल दिया वीडियो को, उसमें मैं मॉडिफिकेशन करके उसमें वायु तत्व कर दूंगा। तो ये जल तत्व के लिए शुक्र और चंद्र होता है। उसके बाद आपका आएगा अग्नि तत्व। अग्नि तत्व में कौन कौन से आएंगे? अग्नि तत्व में भौम गायत्री आएगा, ठीक है, सूर्य गायत्री आएगा, क्योंकि सूर्य गर्म होता है तो नेचुरल है वो गायत्री मंत्र आपको जितना आप रीड करोगे आपको उतना बेनिफिट होगा। उसके बाद आएगा पृथ्वी तत्व। पृथ्वी तत्व में आएगा बुध, बुध गायत्री। लास्ट में आपका आएगा आकाश तत्व। आकाश तत्व में आपके बीमारियां भी आएंगी और उसमें आएगा गुरु बृहस्पति जिसको बोलते हैं, उसका गायत्री आएगा। तो इस प्रकार से गायत्री मंत्र का ही ऊपर। बाकी तो जो गायत्री मंत्र है, गायत्री माँ वाला मंत्र हो तो है ही ये सर्वे सर्वा, उसको तो आप प्रत्येक चीज में यूज करते हो। तो मैंने टाइप तो इसलिए किया था इसमें हिंदी में और मंत्रों को उठा के इसमें रखा था कि मैं आपको ऐसे फोल्ड करके दिखाऊंगा, लेकिन ये तो उल्टा नजर आ रहा है। चलो फिर भी कोई बात नहीं, मंत्रों का अपना एक इफेक्ट होता है। अगर कहीं में त्रुटि हो गई हो, बोलने में ऊपर नीचे हो गया हो तो उसके लिए सॉरी, क्योंकि इतना बड़ा विद्वान तो नहीं हूं। कोशिश करता हूं कि थोड़ा मेरी भी नॉलेज बढ़ जाए और आपकी, आपको मैं बता भी दूं। मैं सीखता हूं, सही पूछे तो आज तक सीख ही रहा हूं मैं। और अभी फिर मेरी इसी इस अपनी कुलदेवी जाने के बाद दोबारा से शनिवार से 21 डेज एंड 41 डेज की साधना शुरू फिर हो जाएगी, मंत्र साधना माँ शक्ति की अलग अलग मंत्र साधना होती है। तो मेरा मोस्टली काम यही होता है कि साधना करता रहूं, और उस साधना का जो बेनिफिट होता है वो हीलिंग में होता है। फिर जो एनर्जी हीलिंग में फिर काम करती है साथ आके, उससे हीलिंग इफेक्टिव हो जाती है और लोग ठीक होते हैं। कई नहीं ठीक होते जिनकी अंदर से विचार खराब होते हैं या डाउटफुल होते हैं, या फिर जिनके कर्मा बिल्कुल खराब होते हैं, जैसे कि मैंने वीडियो में बताता रहता हूं। तो आज के लिए ये छोटी सी वीडियो जो बनाई है ये काफ़ी है। अगली वीडियो में आपको कुछ सिंबल्स के बारे में जो मोस्टली मैं पहले बता चुका हूं वैसे तो, लेकिन नई डिस्क्रिप्शन के साथ कुछ ऐड करके उसमें बताऊंगा। उसमें चाहे करुणा रेकी के सिंबल भी आ सकते हैं, उसमें दूसरी रेकी सिंपल डॉक्टर उसी वाली रेकी भी, यूसी वाली रेकी भी सिंबल आ सकते हैं। तो मैं कुछ उसमें चेंज करके बताऊंगा सिंपल फॉर्मेट के तरीके से कि इस सिंबल को किस प्रकार से, कौन से पॉइंट पे, किस चक्रा पे, किस अंग पे यूज किया जाता है। तो आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार। जय माता की, जय माँ दुर्गा, जय माँ काली, ओम नमः शिवाय, जय श्री हरि, जय नागे बाबा जी। अपना ध्यान रखें और मुस्कुराते रहिए, खुश रहिए और पॉजिटिव रहिए। जितना पॉजिटिव रहोगे उतना आपको पॉजिटिव ही मिलेगा। हमारे पॉजिटिव करने से कुछ नहीं होता, आपका खुद पॉजिटिव रहना जरूरी है। नमस्कार।